आज मैं आपको एक ऐसी Cream बनाना बताऊंगी जो सनस्क्रीन का काम भी करेगी और आपकी Skin को मॉइस्चराइज भी करेगी और साथ ही आपके चेहरे के दाग धब्बों को भी हल्का करेगी। तो मैं बबीता एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका छोटी si Rasoi में। बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। इसके लिए हमें चाहिए एक संतरा। संतरे का जो ऊपर का छिलका है वो हमें कद्दूकस कर लेना है। हमें ध्यान ये रखना है कि इसका वाइट पार्ट कद्दूकस नहीं करना है, सिर्फ ऊपर का येलो पार्ट ही हमें कद्दूकस करके ले लेना है। लगभग ये एक चम्मच के बराबर है। संतरे के छिलके में पाया जाता है विटामिन सी, जो मुहासों के निशान को कम करता है और साथ ही त्वचा के टोन को भी हल्का करता है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी अखरोट। मैंने दो से तीन अखरोट ले लिए हैं और इसको मैं कूट कर इसका पाउडर बना लूँगी। और थोड़ी सी मैं यहाँ पर लूँगी गुलाब की पंखुड़ियाँ और दो से तीन चम्मच मैं यहाँ पर ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। इस Cream को हम कोकोनट ऑयल में ही बनाकर तैयार करेंगे। मैंने ये अखरोट का पाउडर बना लिया था, वो अब इसमें ऐड कर रही हूँ। ये लगभग दो चम्मच हुआ है और ये पंखुड़ियाँ इसमें ऐड करूँगी और साथ ही ऐड करूँगी मैं इसमें संतरे के जो हमने छिलका निकाला था वो। अब इनको अच्छे से मिक्स करके अब हम बनाएंगे Cream. Cream बहुत ही कम कीमत में बनकर तैयार हो जाएगी और मार्केट में जो हज़ारों में Cream मिलती है उससे भी ज़्यादा लाभकर होगी, क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर, चुटकी भर मैंने हल्दी पाउडर इसमें लिया है। इन सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर एक पैन में मैं ले लूँगी पानी। पानी हमें इसमें ऐड नहीं करना है, पानी को हमें कर लेना है गर्म। पानी बॉयल करने के बाद हम इसमें कटोरी रख देंगे। हमें ध्यान ये रखना है, हमें कोई ऐसी कटोरी लेनी है जिसमें पानी उसके अंदर ना जाए। अगर हम छोटी कटोरी लेंगे तो पानी बॉयल होगा तो वो कटोरी के अंदर भी जा सकता है। तो हमें थोड़ी बड़ा बर्तन ही लेना है जो हम, जिसमें हम तेल ये Cream तैयार करेंगे। पानी बॉइल्ड हो गया था, अभी मैं फ्लेम को कम कर दिया है और धीमी आंच पर मैं इसको अच्छे से पका लूँगी। इसके लिए 25 से 30 मिनट लगेंगे, लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसमें कुछ करना नहीं है, बस दो से तीन बार इसे बीच में चलाते रहना है। और साथ ही ये भी ध्यान रखना है कि हमारे पैन का पानी ख़त्म तो नहीं हो गया है। आप देख सकते हैं ये बनकर ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। लगभग इसे पकाते हुए मुझे 30 मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं कि पानी भी इसका पैन का ख़त्म हो गया है और हमारे फूलों की पंखुड़ियों का कलर भी चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं ऑयल कितने अच्छे से निकल रहा है। जो हमारे अखरोट थे उन्होंने भी तेल अच्छे से छोड़ दिया है। अब हमें इसे ठंडा नहीं करना है, इसी कंडीशन में हमें इसे छान लेना है, क्योंकि हम ठंडा करेंगे तो हमारा कोकोनट ऑयल जम जाएगा। अभी सर्दियों का मौसम है तो मैं इसे जल्दी से छान लूँगी। आप देख सकते हैं कटोरी पर भी पानी का निशान पड़ गया है। अब मैं इसे छान कर इसका तेल निकालूंगी। हमें यही चाहिए। इस तेल में बहुत कुछ है, विटामिन ए है, बी सिक्स है, और विटामिन सी है। इसी तेल से हम अपनी Cream तैयार करने वाले हैं और आप अगर चाहें तो जो छानने के बाद ये पंखुड़ियाँ निकलेंगी, अखरोट है, इसमें गुलाब की पंखुड़ियाँ हैं, आप इसको पीस कर या आप इसमें थोड़ा सा बेसन ऐड करके और थोड़ी दही ऐड करके आप इसे फेस पैक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसका ऑयल हमें अच्छे से दबाते हुए निकाल लेना है, हमें कुछ भी नहीं छोड़ना है। पंखुड़ियों का पूरा जो जूस है वो इसमें निकल जाना चाहिए। वैसे तो पकने के बाद बहुत हद तक हमारे तेल में निकल गया है, लेकिन अच्छे से दबाते हुए मैं इसे निकाल लूँगी। देखिए कितना, जितना हमने तेल डाला था उतना ही तेल हमें वापस मिल गया है, क्योंकि इसमें अखरोट का तेल भी ऐड हुआ है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एलोवेरा जेल। कोई भी एलोवेरा जेल इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी चार से पाँच बूंद बादाम के तेल की। अगर आप बादाम का तेल ऐड नहीं करना चाहते हैं तो जब आपने अखरोट ऐड किए थे उसी वक्त आप दो बादाम भी कूट कर इसमें ऐड कर सकते हैं। कुछ बूंदें मैंने गुलाब जल की ऐड की हैं। अब इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बस हमें यही ध्यान रखना है कि जब हम मिक्स करेंगे तो हमें इसे इतना मिक्स करना है कि एक Cream फॉर्म में आ जाए। इसके लिए आपको 10 से 15 मिनट भी लग सकते हैं। इसको इतना फेंटना है, जब आप इसको फेंटोगे एक बार ऐसा हो जाएगा कि तेल अलग हो जाएगा और ये सारे इंग्रेडिएंट अलग हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही जैसे हम तड़का लगाते हैं और मसाले डालते हैं तो मसाला अलग हो जाता है और तेल अलग हो जाता है। उसके बाद भी हमें फेंटते रहना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। और कुछ इस तरह से ये Cream बनकर तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं कितना सुंदर कलर बना है। ये ना सिर्फ देखने में अच्छी है बल्कि इसमें इतनी अच्छी खुशबू आ रही है संतरे के छिलके की। आप जब इसको बनाओगे तब आप महसूस करोगे कि आपने ये कितनी अच्छी Cream बनाकर तैयार की है। आपको खुद भी अपने आप को प्राउड फील करोगे कि आपने इतनी अच्छी Cream बनाई है। आप इसको स्टोर करके रख सकते हो 15 से 20 दिन तक। इसको फ्रिज में भी रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर बात करें इसको कौन लगा सकता है तो इसको कोई भी लगा सकता है। आप बच्चे के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो क्योंकि हमने इसमें कोई भी केमिकल ऐड नहीं किया है। और आप कितने भी एज के हो, आप 80 प्लस भी हो तब भी इसको लगा सकते हो। जब आप इसको लगाओगे तो आप महसूस करोगे इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है, साथ ही आपकी Skin को बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़ करेगा। अगर आप इसे body lotion की तरह यूज़ कर रहे हो तो आप इसमें थोड़ा सा गुलाब जल की कुछ बूंदें ऐड करके आप इसे लगा सकते हैं। आप इसको नाइट Cream की तरह यूज़ कर सकते हो, आप इसको लोशन की तरह यूज़ कर सकते हो, आप इसको Face cream की तरह यूज़ कर सकते हो।
ये Skin
Skin को आपकी एकदम सॉफ्ट बना देगी और बिल्कुल भी चिपचिपा आपको फील नहीं होगा। ये आपकी Skin को मॉइस्चराइज भी रखेगी बहुत लंबे टाइम तक। अगर आपकी Skin सेंसिटिव भी है तब भी आप इसको अपने लिए यूज़ कर सकते हो। मेरी बेटी की Skin बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, वो सिर्फ कोकोनट ऑयल और बादाम का तेल लगाती है, लेकिन वो भी इस Cream को यूज़ कर रही है।
अगर
आपने ये Cream एक बार बना ली तो मार्केट की महंगी Cream लाना भूल जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन जरूर दबाना।